तो क्या हाल चाल दोस्तों, ये है वीवो का V27 और ये है वीवो का V29 Pro और हम करने वाले हैं आज इन दोनों फोन का कैमरा कंपैरिजन। और ये दोनों कैमरा कंपैरिजन होने वाला है इन दोनों फोन को अपडेट करने के बाद, मतलब कि अपडेटेड ये दोनों फोन हो चुके हैं। और मैं करने वाला हूं बुके वीडियो, मतलब कि जो वीडियोस में ब्लर वाले वीडियो होते हैं उनको टेस्ट करने वाले हैं इन दोनों फोन में। देखते हैं कौन सा ज्यादा बेटर क्वालिटी देगा या ज्यादा बेटर ब्लर देने वाला हो बैकग्राउंड में, सब कुछ टेस्ट करेंगे। और हाँ, रिजल्ट में काफी डिफरेंस इन दोनों फोन में। चलते हैं Vivo V29 Pro versus Vivo V27 के कैमरा कंपैरिजन पर।
ये वीडियो छोड़ रहा है इन दोनों फोन के बैक कैमरे से ब्लर बुके वीडियो में, और अगर मैं आपको दिखाऊं ब्लर दोनों काफी अच्छे करते हैं, लेकिन डिफरेंस जहां है वो थोड़ा सा मुझे कलर्स में देखने को मिला है। V29 Pro का कलर ज्यादा नेचुरल आपको देखने को मिलेगा वो 27 के मुकाबले। बाकी मैं थोड़ा सा नजदीक आता हूँ, डायनेमिक रेंज मान सकते हैं, तो यहाँ पे थोड़ा सा V29 Pro में ज्यादा बेटर लाइट क्वालिटी है। और अगर मैं थोड़ा सा यहाँ पे घूम के आऊँ तो आपको कलर का अंदाजा होगा V29 Pro में बेटर कलर आ रहा है। हाँ, एक चीज देख सकते हो, V27 में बुके जो होता है उसने यहाँ पे लूज कर दिया है पीछे, तो ये कभी-कभी V27 भी करता है। V29 Pro की बात करें तो वो भी दिखाता हूँ। अभी यहाँ V27 ने काफी अच्छा बुके लिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे V29 Pro ने बुके ब्लर होता है वो लूज किया है। ये दोनों में होता है। बाकी हाँ, ओवरऑल दोनों के कैमरे काफी ज्यादा अच्छे वीडियो शूट करते हैं। कलर्स के मामले में थोड़ा ज्यादा बेटर V29 Pro है V27 के मुकाबले। अगर मैं थोड़ा बात करूं यहाँ पे कलर थोड़ा ब्राइट वीडियो, थोड़ा ज्यादा डिटेलिंग के साथ वो आता है V29 Pro में। अब ये वीडियो छोड़ रहा है इसके टेलीफोटो लेंस है V29 Pro में, आप देख सकते हो टेलीफोटो 2x पर जूम है और 1x पर है V27 में। डिफरेंस बहुत ज्यादा है। V29 का जो वीडियो है ज्यादा बेटर है V27 के मुकाबले, क्योंकि V29 का जो टेलीफोटो है वो काफी नेक्स्ट लेवल, मतलब V29 Pro का। थोड़ा लो लाइट में भी, डायनेमिक रेंज में भी V29 Pro ज्यादा बेटर है वीडियोस में। यहाँ पे मैं चलते हुए वीडियो बना रहा हूँ दोनों फोन के कैमरे से टेलीफोटो पर। टेलीफोटो थोड़ा सा आपको शेक करता हुआ मिलेगा, लेकिन हाँ नेक्स्ट लेवल की क्वालिटी आपको देखने को मिलती है, ज्यादा जूम आपको देखने को मिलेगा टेलीफोटो लेंस की होने की वजह से। बाकी हाँ, यहाँ पे अगर मैं V27 की बात करूं, ये थोड़ा सा लाइट को मैनेज नहीं कर पा रहा है 1x पर। बाकी टेलीफोटो में ये काफी अच्छा काम कर ले रहा है। अभी मैं चलता हूँ यहाँ पे थोड़ा चलते हुए दौड़ते हुए वीडियो बनाता हूँ। ये वीडियो चलते हुए बन रही है और यहाँ पे आपको काफी शेक मिलेगा V29 Pro में। बाकी आपको कलर्स वगैरह काफी अच्छे मिलते हैं V29 Pro में, लेकिन अगर टेलीफोटो पे वीडियो शूट करोगे तो वहां पे वो थोड़ा सा शेक वीडियो दिखाई देगा यहाँ पे V27 के मुकाबले। जैसा कि देख सकते हो V27 थोड़ा ज्यादा बेटर स्टेबल है V29 Pro के मुकाबले, लेकिन क्वालिटी कलर्स V29 Pro में ज्यादा बेटर देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हो कभी-कभी V27 bouquet blur को छोड़ देता है, जैसा कि अभी छोड़े हुए, अब भी जाके इसने कैच किया। ये है इन दोनों के बैक कैमरे से 1x पर। मैं आपको थोड़ा सा ऑटो फोकस दिखाता हूँ ब्लर का कि कौन सा फोन ज्यादा बेटर है। मैं थोड़ा दूर जाता हूँ, अभी दोनों ने जो ब्लर है वो दोनों ने छोड़ दिया है, मतलब वहां पे कैच नहीं कर रहा, काफी ज्यादा दूर हूं इसलिए बुके ब्लर नहीं आ रहा है बैकग्राउंड में। लेकिन अभी जब मैं नजदीक जाऊंगा तो देखते हैं कि कौन सा पहले ब्लर करता है वीडियो में। मैं अभी नजदीक जा रहा हूं और अभी जा रहा हूं, देखते हैं कौन सा ज्यादा बेटर होगा। तो यहाँ पे देख सकते हो V27 यहाँ पे कैच नहीं कर पाया, V29 Pro ने तुरंत ब्लर को मतलब कि ले लिया है। तो ये ब्लर में ज्यादा बेटर है, कलर्स में ज्यादा बेटर है V29 Pro। अगर जो ब्लर का पीछे कलर देख रहे हो वो मुझे ज्यादा सही लगता है। फेस टोन कलर टोन की बात करें, V27 में थोड़ा सा रेड आता है, थोड़ा सा रेड टोन आता है, ये मैंने नोटिस किया है, जो कि V29 और V29 Pro मतलब V29 में भी नहीं है, V29 Pro में भी रेड टोन की प्रॉब्लम नहीं है। हाँ आप देख सकते हो V29 Pro road को भी ब्लर किया हुआ है यहाँ पे, लेकिन V27 ने रोड को ब्लर नहीं किया है बिना ऑब्जेक्ट के। लेकिन अभी मैं चलते हुए एक चीज दिखाऊंगा आपको और नोटिस कराता हूं। अभी देख सकते हो V29 Pro पे रोड ब्लर है, लेकिन अब देख सकते हो V29 Pro ने ब्लर को हटा दिया है, लेकिन यहाँ पे V27 ने अभी भी ब्लर कर दिया रोड को। यहाँ पे ये चीज मुझे थोड़ा कमी लगती है क्योंकि ऑब्जेक्ट के साथ V29 Pro ज्यादा बेटर काम कर रहा है। अगर मैं बात करूं दौड़ते हुए तो दोनों फोन अगर दौड़ के ज्यादा वीडियो बनाओगे तो शेक करेंगे और वही प्रॉब्लम अभी भी है, दोनों में यहाँ पे काफी अच्छे हैं, लेकिन ब्लर वीडियो ज्यादा V27 road को भी कर रहा है, तो ये चीज है। बाकी ओवरऑल दोनों कैमरे अच्छे हैं, दौड़ के वीडियो हम दोनों से नहीं बना सकते हैं। अगर मैं वही बात करूं कलर्स की तो दोनों सिमिलर कलर लेते हैं पत्तों वगैरह के, तो यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं है। और अगर मैं थोड़ा सा यहाँ पे ऑटो फोकस दिखाऊं, देख सकते हो अभी इसने फिर से ब्लर छोड़ दिया है बैक में। ये चीज मैंने V27 में भी V29 Pro में भी दोनों में नोटिस किया है। बाकी ब्लर काफी अच्छा करता है। अभी मैं चेक करने वाला हूँ ब्लर का ऑटो फोकस, तो अभी देख सकते हो फिर से इसने ब्लर छोड़ दिया है, ये इसमें थोड़ा ग्लिच मुझे लगता है। बाकी ऑटो फोकस की अगर मैं यहाँ पे बात करूं, थोड़ा सा नजदीक जाता हूं, फिर इसमें अचानक करूंगा, देखते हैं कि ब्लर आता है कि नहीं। मैं यहां से करता हूं थोड़ा सा, देखते हैं, यहाँ देख सकते हो दोनों ने काफी अच्छा, मतलब यहाँ V27 थोड़ा थोड़ा कभी कभी छोड़ देता है, लेकिन हाँ दोनों काफी अच्छे काम कर लेते हैं। बाकी ऑटो फोकस ब्लर की जो है, ब्लर बैकग्राउंड ब्लर का ऑटो फोकस है वो काफी अच्छा काम दोनों में करता है, लेकिन थोड़ा थोड़ा दोनों में मुझे डिले देखने को मिलता है, जो कि मुझे अभी आप देख सकते हो। यहाँ पे दोनों थोड़ा सा लेट ब्लर करते हैं बैकग्राउंड को, लेकिन हाँ कर लेते हैं काफी ज्यादा अच्छे तरीके से। ओवरऑल कैमरे में कमी नहीं है दोनों के, बस कमी है कलर्स में थोड़ा सा, यहाँ पे थोड़ा डिटेलिंग में थोड़ा सा रेड टोन इस पे V29 Pro में आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे इन चीजों में V29 Pro winner है। बात करें फ्रंट वीडियो की, फ्रंट में यहाँ पे V29 Pro ने ज्यादा अच्छी डिटेल दी है बैकग्राउंड में, ब्लर दोनों काफी अच्छे करते हैं, लेकिन कलर्स में थोड़ा ज्यादा मुझे बेटर V29 Pro ही लगा है V27 के मुकाबले, आप देख सकते हो। लेकिन हाँ ब्लर वाली बात करें, डायनेमिक रेंज हो, ये दोनों काफी अच्छे काम करते हैं। लेकिन मुझे आज एक चीज देखने को मिल रहा है जो कि वीडियो थोड़ा येलो आ रहा है V27 में, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है जहां की कलर्स ग्रीन जो है V29 Pro में ज्यादा बेटर दिखाई दे रहे हैं।
तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं वीडियोस की, वीडियोस में दोनों काफी अच्छे काम करते हैं, लेकिन जो नोटिस हुआ है मुझे Vivo V27 में कलर्स थोड़ा सा मुझे लगता है स्ट्रगल करता है, अगर वहां पे लो लाइट है या वहां पे डायनेमिक रेंज वाली सिचुएशन हो रही है। वहीं V29 Pro ने उस चीज को काफी अच्छे से हैंडल किया है। तो यहाँ पे V29 Pro dynamic range में काफी अच्छा काम करता है। वहीं बात करें टेलीफोटो लेंस 2x की, जो कि V29 Pro में आपको मिलता है, उसमें इसने V27 को पिछाड़ दिया है। लेकिन हाँ, हम ये भी मान सकते हैं कि इसमें आपको टेलीफोटो लेंस नहीं मिलता है, लेकिन हम अगर जूमिंग की बात करें या यहाँ पे हम डायनेमिक रेंज की बात करें तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा बेटर V27 से डेफिनेटली है। बाकी क्वालिटी में भी काफी डिफरेंस है, कलर्स काफी नेचुरल से आते हैं और इसमें रेड टोन वाली प्रॉब्लम है जो कि आप जानते हो, लेकिन V29 क्या V29 Pro दोनों में फेस पर रेड टोन वाली प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं है। तो ओवरऑल यहाँ पे ये काफी अच्छा काम करता है V29 Pro blur वाले वीडियो में। कभी-कभी इन दोनों फोन में थोड़ा ग्लिच, थोड़ा बग्स भी देखने को मिले, मतलब कि बुके ब्लर को ना करना या उसको छोड़ देना, वो भी सारी चीज हम लोगों ने देखी। अभी रोड पे कभी-कभी चलते हुए ये ज्यादा ब्लर करता है और ये ब्लर नहीं करता, कभी ये ब्लर छोड़ देता है, ये गलत, मतलब कि ओवरऑल दोनों में थोड़ा बग्स रह गए हैं, लेकिन नेक्स्ट लेवल के जो वीडियोस निकालता है वो V29 Pro definitely है। बाकी हम अगर बात करें अब फोटोज की, चलते हैं फोटोज पर, और इन दोनों फोन से फोटोज लिए गए हैं पोर्ट्रेट पर, 2x पर, 1x पर, फ्रंट में सारी फोटोज ली गई है। देर ना करते हुए चलते हैं वीडियो पर।
वहीं बात करें फोटोज की, फोटोज दोनों अच्छे लेते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज बोल सकता हूँ V29 Pro का कैमरा थोड़ा सा बेटर V27 से है, लेकिन दोनों कैमरे काफी अच्छे हैं। मैं यहाँ पे ज्यादा डिफरेंस नहीं बता पाऊंगा क्योंकि दोनों का जो आउटपुट, जो रिजल्ट आता है वो बहुत सिमिलर सा मुझे लगता है फोटोज में। मैं बोलूंगा चाहे वो V27 हो, 27 Pro हो, V29 हो, 29 Pro हो, सब एग्जैक्ट सेम ही क्वालिटी देखते हैं, चाहे वो वन एक्स पर हो या पोर्ट्रेट हो, ब्लर हो या फ्रंट कैमरा हो, दोनों फोन काफी ज्यादा सिमिलर है। तो यहाँ पे ज्यादा डिफरेंस नहीं है, थोड़ा सा लाइटिंग के डिफरेंस V29 Pro में हो सकता है, कलर्स ज्यादा बूस्ट नहीं होंगे V29 Pro में। बाकी ओवरऑल दोनों का सेम टू सेम है, चाहे वो डिटेलिंग हो, डायनेमिक रेंज हो या कुछ भी हो, सब कुछ एग्जैक्ट सेम मिलता है। थोड़ा सा मैं कहता हूं कि V27 में थोड़ा ज्यादा यहाँ पे कलर जो होते हैं वो या थोड़ा रेडी टू पोस्ट वाली फोटो ज्यादा V27 मिलता है, मतलब कि एडिटेड फोटो, और V29 Pro में थोड़ा सा वहां पे एडिटेड तो होता है लेकिन वहां पे थोड़ा नेचुरल चीजें भी डाली गई हैं, जिससे ज्यादा वो मतलब कि ब्यूटी वाला चीज नहीं होता है। बाकी ओवरऑल दोनों के कैमरे काफी अच्छे हैं, नेक्स्ट लेवल के हैं और किसी में फोटोज में दोनों में कमी नहीं है।
बाकी ओवरऑल फोटोज आपने देखा, फोटोज में मैं कमी किसी में नहीं बोलूंगा, दोनों एग्जैक्ट सेम है, काफी अच्छे फोटोज निकालते हैं, चाहे वो बैकग्राउंड हो, कलर्स हो, सब कुछ बिल्कुल एग्जैक्ट सेम है, कहीं डिफरेंस नहीं है। हाँ, थोड़ा सा माइनर सा डिफरेंस V29 Pro में हो सकता है फोटोज में, डिटेलिंग में, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस बहुत ही ज्यादा कम है। फोन दोनों फोटोज में काफी नेक्स्ट लेवल, चाहे ये 2x में जो टेलीफोटो लेंस से फोटो खींचता है और इसका जो डिजिटली 2x है वो भी काफी अच्छा काम करता है। तो ओवरऑल फोटो में नेक्स्ट लेवल का है। बाकी आपके पास कौन सा फोन है या आप लेने वाले हो, V29 Pro definitely ले सकते हो, काफी अच्छे कैमरे के साथ आएगा, काफी अच्छी परफॉर्मेंस के साथ आएगा। तो यहाँ पे हम बात करें इन दोनों फोन के कंक्लूजन की, कौन सा फोन ज्यादा बेटर है। तो बेटर की बात करें वीडियोस में, तो हाँ डेफिनेटली मैं वीडियोस में V29 Pro को बेटर बोलूंगा, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा अच्छा काम किया गया है कैमरे में। वहीं V27 ने भी काफी अच्छा वीडियोस निकाला है, लेकिन इससे थोड़ा बेटर V29 Pro है। बाकी ओवरऑल दोनों फोन काफी अच्छे हैं। आपका फोन कैसा चल रहा है मुझे कमेंट में बता सकते हो, चाहे आपके पास V27 है या 29 है या 29 Pro। बाकी ये मेरे पास V29 Pro है। तो वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल अच्छा लगा हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कमेंट भी कर सकते हो, ताकि आपको ऐसे कंटेंट मिलते रहे। मिलते हैं किसी और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।